हेलो दोस्तों, आज मैं अपनी फैमिली के साथ रामे शरमधाम आई वही हूँ, तो रामे शरमधाम में मंदिर जाने से पहले हम लोगों को अगनी तीर्थ में समुद्र में इसनान करना होता है, उसके बाद हम लोगों ने एक पंडा किया हुआ है, जो कि हम लोगों को 22 कुन् उसके बाद हम लोग जाएंगे कपे चेंज करने के लिए, फिर मंदिर में दर्शन करेंगे, फिर अगली जगह हम आप लोगों से मिलेंगे मंदिर के कोरिडोर में जान करने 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 के लिए, जान करने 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 क ज्री धर लें मुद्लश देरहे हैं त Initiेम ड़रों का अभनाद मुद्ज शेट मजह का अधन włas चाहार के सामगे यह इद हिवे ताउत के साम्मे हम को डाई हुए है मुद्छे है अधने संचिते के जैने संध Kendall जैरों मजह आ जाने आज हम लोग आई हुए हैं साइट सीन के लिए धनुष बोई यह वो जगह है जिसको के कहते हैं बॉइस किलो मीटर की रास्ता रह जाती है और यहां पर रॉंड़ोगा में पर स्री लंका ने रहे हैं वही कम दूरी पर स्री लंका है और हम सभी लोगे मुवाल में भी आने लगा बेलकां द्रू श्री लंका अब जहां जाएंगे आपको भी दिखाएंगे कि हम लोगोंने क्या क्या करें दोस्कों आज इसको में हम लोग आई हुए हैं दिविशर मंदिद ये मंदिद लुटी के अचे बरीच पड़ता है देखी दोस्तों ये है एपीजे अब्डुल कलाम का घर और इसी में ऊपर बना हुआ संग्राल है और उन्होंने जितने भी जो भी पदम बिभूशन और जो जो उनको वादियां मिली है वो साले लगे हुए हैं अब हम आए हैं नटराज टेंपिल ये हैं दोस्तों लच्मन मंदिर दोस्तों अब हम आए हैं पंच मुखी हनुमान जी के मंदिर में यहां पर पानी में तेरते हुए कुछ पत्थर दिखाई देते हैं दोस्तों ये देखिए ये मेरी बेटी धनुश कोडी के रास्ते पर ही ATV वाइक की राइट कर रही है और कितना मज़ा आ रहा इसको अब हम आपसे मिलेंगे अगले ब्लॉग में बाई